Hello everyone, very good morning to all. स्वागत है wifi study defence के इस चैनल पर, जिसमें हम लोग बात करने वाले हैं आज स्टैटिक जीके की। May month का स्टैटिक जीके हम लोग यहाँ कंप्लीट करेंगे। मैं संजय आपके साथ आपका स्वागत करता हूँ एक बार फिर से यहाँ पर। तो आप लोग जितने भी लोग यहाँ पर हैं, एक बार पहले चैनल को शेयर कर दें बहुत तेज़ी से और इस सेशन में जुड़ जाएं अपने तेज़ी के साथ। पूरे May month के जो आपके इंपॉर्टेंट जो स्टैटिक जीके हैं उनको मैं यहाँ पे लेकर एक साथ कंडक्ट करने वाला हूँ। तो ये सेशन, इसमें आप जुड़ेंगे और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को जानने की कोशिश करेंगे और एग्जामिनेशन में ये भी जान पाएंगे करंट अफेयर्स के क्वेश्चन कैसे आपके स्टैटिक जीके के साथ कन्वर्ट होकर मिलते हैं। रिसेंटली होने वाले हैं एग्जाम आपके एफकैट का, सीडीएस का और सीपीएफ का, साथ में आपके ग्रुप एक्स और वाई के एग्जामिनेशन होने वाले हैं। डिफेंस के कई सारे एग्जामिनेशन कंडक्ट होने वाले हैं। सबसे ज़्यादा अगर बच्चों को कहीं दिक्कत आती है या जो यहाँ पे एस्पायरेंट होते हैं उनको दिक्कत आती है, वो आती है उनके करंट अफेयर्स में और जीएस के पार्ट पर, क्योंकि उनके लिए ये सारी चीज़ें नहीं होती हैं। अगर वो किसी चीज़ की तैयारी कर रहे होते हैं तो उनको ये चीज़ें नहीं पता होती। हाँ, इंग्लिश, मैथ, रीजनिंग और ये सारी चीज़ें उनके साथ क्या होती हैं, लाइफ टाइम रेगुलर भी होती हैं। बहुत सारे बच्चे उसको इंटरेस्ट साथ पढ़ते हैं। तो जल्दी से मैं शेयर कर देता हूँ, आप लोग भी शेयर कर दें, ठीक है। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं इस पर। तो स्टार्ट करेंगे यहाँ पर सेशन के साथ। तो चलते हैं, देखते हैं क्या क्या खास यहाँ पर कौन कौन सी न्यूज़ें हैं उस पर चलेंगे। और फर्स्ट ऑफ ऑल आपको बता दें, अगर आपने अभी तक अनअकैडमी का Subscription नहीं लिया है, जिसमें मिलती हैं आपको Unlimited classes, रिकॉर्डेड वीडियोस और एक साथ भारत के कई सारे बेस्ट एजुकेटर से पढ़ने का मौका और सारे डाउट सेशन, क्लियरिंग सेशन मिलेंगे आपको, आंसर, पोल और लाइव टेस्ट और क्विज। साथ में आपको पर्सनल गाइडेंस का भी वहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है, जहां आप किसी भी टीचर से पर्सनल गाइडेंस ले सकते हैं, एजुकेटर से बात कर सकते हैं, उससे अपनी क्वेरी सॉल्व कर सकते हैं, पीएसएस ले सकते हैं और Unlimited videos और live classes आप वहां पर देख सकते हैं। तो जल्दी से जुड़ जाएं आप लोग मेरे साथ यहां पर इस सेशन में, और हम लोग चर्चा करने वाले हैं स्टैटिक जीके की, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है आप लोगों के लिए सेशन। चलिए फर्स्ट ऑफ ऑल देखते हैं क्या है खास बात। अब कैसे जुड़ना है अनअकैडमी के Subscription लेने के लिए, तो आपको सबसे पहले डाउनलोड करना होगा Unacademy Learning App. उसको इंस्टॉल करेंगे आप यहाँ पर और जुड़ जाएंगे आप मेरे साथ, जिसमें आप अपने नंबर से रजिस्टर करेंगे। रजिस्टर करने के बाद आप करेंगे लर्निंग ऐप पर, वहाँ पर उनको जोड़ने के साथ साथ आप वहाँ पर अपने गोल को चूज़ करेंगे और आ जाएगा वहाँ पर मेरा नाम। अगर आप मुझे वहाँ फॉलो करना चाहते हैं अनअकैडमी ऐप पर, तो आपको लिखना है संजय जीरो वन और मुझे सर्च करके और आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो मेरे द्वारा जितने भी सेशंस हैं आपको वहाँ पे ऑलरेडी फ्री ऑफ कॉस्ट मिलते रहेंगे, आप वहाँ पे देख पाएंगे। मेरे पेड क्लासेस, मेरे सारे रेगुलर बैचेस आप वहाँ पर अवेल कर पाएंगे, ठीक है। दूसरा बात करते हैं यहाँ पर Subscription लेने के लिए आपको यहाँ पर सिलेबस क्या होगा, Subscription कैसे ले पाएंगे। Subscription लेने के लिए कोड यूज़ करना है SANJAI10, और Subscription लेने के बाद आप 1400 से ज़्यादा कोर्सेज को वहाँ पर देख पाएंगे, उसके रिकॉर्डेड वीडियो और कई सारे एजुकेटर्स की live classes भी आप वहाँ पर देखने के लिए बिल्कुल क्या होंगे, फ्री होंगे, ठीक है।
चलिए आगे बात करते हैं। यहाँ पर संजय टेन कोड यूज़ करके आप पा सकते हैं free content of my code के साथ फ्री कंटेंट मिलेगा आपको और आप अनअकैडमी क्विज को भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आगे देखेंगे और भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ें जो आपके लिए दी गई हैं अनअकैडमी पर। आप यहाँ पर जुड़ सकते हैं हमारे Telegram Channel के साथ, वाईफाई सौर माई गवर्नमेंट के साथ जुड़ेंगे और यहाँ पर आप और माई wifi defence भी हमारा एक Telegram Channel है जिस पर आप जुड़कर पा सकते हैं सारे सेशंस की नोटिफिकेशन। बिफोर सेशन आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी और आप जुड़ पाएंगे हमारे साथ। ठीक है, तो अब आगे बताते हैं Subscription लेने का तरीका क्या है। Subscription लेने के लिए क्या करना होगा, आपको अपने प्लान के अकॉर्डिंग जाना होगा, एनडीए, सीडीएस, जिस तरह के प्लान में आप जुड़ना चाहते हैं, और जुड़ने के बाद आप जुड़ सकते हैं मेरे सेशन में। और मैं चाहूँगा कि जल्दी से सेशन आप लोग शेयर कर दें यहाँ सभी दोस्तों के साथ, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं इस सेशन में और बात करते हैं इस सेशन में और क्या-क्या होने वाला है। हाँ, कहते हैं Subscription आप कम से कम एक साल या दो साल का जब Subscription लेंगे तो आपको मैक्सिमम यहाँ पे डिस्काउंट मिलेगा, और डिस्काउंट के साथ साथ क्या होगा कि आपको जो चीज़ें होंगी वो तो मिलेंगे ही, और आप यहाँ पर देख पाएंगे कि कितना ज़्यादा फायदेमंद होगा, क्योंकि Subscription लेने के बाद आपके पास एक मौका होना चाहिए चीज़ों को रिवाइज करने का। तो उस रिवीजन के लिए आप यहाँ जुड़ सकते हैं मेरे साथ और रिवीजन में देख सकते हैं क्या-क्या खास बातें हैं। तो ये आपका जो सेशन होगा वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, एक साल या दो साल का जो भी आप Subscription लेते हैं। और रिसेंटली इसके प्राइजेस भी हाइक होने वाले हैं, तो इसलिए कोशिश करें सात हज़ार नौ सौ बीस और ग्यारह हज़ार पाँच सौ बीस रुपये का जो आपका दो, दो साल का Subscription है और सात हज़ार नौ सौ बीस आपका एक साल का है आफ्टर डिस्काउंट। अगर आप मेरा रेफरल कोड यूज़ करते हैं संजय टेन, देन आपको मिलेगा seven thousand nine hundred twenty rupees का, अदरवाइज आपको एट थाउजेंड एट हंड्रेड का ये सेशन मिलने वाला है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं क्या क्या और न्यूज़ है यहाँ पर। तो अगली बात बताते हैं कि प्राइस हाइक का जो आपका नोटिफिकेशन आ चुका है, तो रिसेंटली प्राइस बढ़ने वाले हैं, इसलिए कोशिश करें अगर आप एन कोर्स ले रहे हैं, आप यहाँ पर अगर आपने सोच रखा है अपना कोर्स लेने का, सीडीएस, एनडीए किसी भी तरीके का, तो आपको यहाँ पे क्या करना होगा, आपको इस चीज़ को आगे इंक्रीज करना होगा, इसको बढ़ाना होगा, तो आप यहाँ पर जुड़ पाएंगे मेरे साथ और यहाँ पर सेशन को और भी अच्छे से कंटिन्यू कर पाएंगे। चलिए देखते हैं प्राइस हाइक जो आपके सामने है ये जल्दी ही जल्द होने वाला है, तो अगर आप ले सकते हैं सेशन तो आप जल्दी लेंगे और दो साल तक आपके लिए किसी भी तरह का कोई भी प्राइस चार्ज आपको नहीं लगेगा और आप उसी प्राइस में, चाहे प्राइस आपको बढ़े या घटे, आपको पूरी सुविधाएं यहाँ पर मिलती रहेंगी। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे, पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। आई होप आप लोग जल्दी से शेयर कर देंगे इस सेशन को सभी दोस्तों के साथ। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे ये क्वेश्चन पूछा गया है, ये पूछा गया है कि कब मनाया जाता है, जल्दी बताएं आप लोग। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे कब मनाया जाता है ये बताएंगे। अगर आप लोगों ने अभी तक शेयर नहीं किया सेशन तो शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ। और ये कब मनाया जाता है जल्दी बता दीजिए। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे, मैं एक बार आपको शेयर कर देता हूँ सेशन और फिर आप बताएंगे कब मनाया जाता है ये, ठीक है।
तो जल्दी से शेयर कर देते हैं इन सेशंस को, आप भी यहाँ जल्दी से शेयर कर दिए दोस्तों के साथ, जिससे कि हम लोग बाकियों को भी शेयर कर पाएँ और जुड़ पाएँ लोग। ठीक है, एक बार शेयर कर देता हूँ। देखिए बैच का टाइमिंग, आज की क्लासेस आपको यहाँ पे मिल रही हैं और बैच का टाइमिंग शाम को सात बजे आप पढ़ सकते हैं, मुझे सुबह आठ बजे पढ़ सकते हैं मुझसे। मॉर्निंग में एट ए एम में कराता हूँ आपकी क्लास और इवनिंग में सेवन पी एम कराता हूँ सेम चैनल पर। और ऐप पर मेरी क्लास होती है सुबह दस बजे, दस बज के पंद्रह मिनट पर मेरी ऐप पे क्लास होती है। तो आप इन तीन टाइमिंग पर आप जुड़ सकते हैं मेरे साथ, ठीक है। इन तीन टाइमिंग्स पर आप मेरे साथ जुड़ पाएंगे। यहाँ पर आपको जीए और करंट अफेयर्स का सेशन इन, इन टाइमिंग में कराया जाएगा। तो ये टाइमिंग होगी आपकी यहाँ पर। बाकी सेशंस के टाइमिंग भी इस ग्रुप पे आपको दी गई, यहाँ पे सब लोग आप पढ़ सकते हैं। तो बा, बाकी टॉपिक जो आपको नहीं आप यहाँ क्लियर है तो आप यहाँ कर पाएंगे, ठीक है। चलिए बात करते हैं यहाँ पर वर्ल्ड प्रेस डे या वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे कब मनाया जाता है, ये क्वेश्चन पूछा गया। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे कब मनाया जाता है उस पर आप चर्चा करेंगे एक बार, क्लियर। अब बात करते हैं विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है। तो वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे कब मनाते हैं तो उसके बारे में बता दिया गया। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे कब होगा ये, तो वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे आपका होता है कब है, तो कहते हैं कब मनाया जाएगा ये, फर्स्ट ऑफ मई को मनाते हैं इसको। कब मनाया जाता है ये, तीन मई को मनाया गया है। कब? तीन मई को। एक मई को कब मनाते हैं? लेबर डे। क्या मनाते हैं? लेबर डे मनाते हैं एक मई के दिन। और आपका यहाँ पर तीन मई को मनाते हैं फ्रीडम डे। आपका क्या होता है, यहाँ पर फ्रीडम डे मनाया जाएगा, ठीक है। ठीक, मैथ्स की टाइम आप देख सकते हैं दोपहर ग्यारह बजे के करीब आपके आसपास यहाँ दिखेगी आपको, ग्यारह बजे के आसपास आपको यहाँ मैथ्स की क्लास दिख जाएगी। अब बात करते हैं जो विश्व की जो आपकी प्रेस स्वतंत्रता दिवस है वो आप देखेंगे कब होगी, तीन मई को मनाया जाता है। और यूनेस्को की आम सम्मेलन की सिफारिश के बाद कहा गया नाइनटीन नाइंटी थ्री में इसकी शुरुआत की गई। तो नाइनटीन नाइंटी थ्री में इसकी स्टार्टिंग की गई वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे। अगर एक क्वेश्चन पूछ लिया जाए इंडिया में फ्रीडम ऑफ प्रेस किस आर्टिकल में डिस्क्राइब किया गया, अगर आपसे पूछा जाए फ्रीडम ऑफ प्रेस, जैसे ये हमारा मौलिक अधिकार है, तो फ्रीडम ऑफ प्रेस किस आर्टिकल में है कॉन्स्टिट्यूशन में, ये हमारा फंडामेंटल राइट है अगर आप जानते हैं तो ये हमारा क्या है, ये हमारा फंडामेंटल राइट है फ्रीडम ऑफ प्रेस। और किसके अंतर्गत है, राइट टू फ्रीडम के अंतर्गत। और आर्टिकल नंबर इसका क्या होगा, आर्टिकल नंबर इसका क्या होगा जरा देखेंगे, आर्टिकल नंबर क्या होगा।
आर्टिकल क्या होगा? 19, ठीक, नाइनटीन वन ए, ठीक है, तो आर्टिकल नाइनटीन वन है। अगला क्वेश्चन पूछा गया यहाँ पर, अगला क्वेश्चन है विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस 2021 जो मनाया जा रहा है उसकी थीम क्या होगी। जैसे हर साल कोई भी डे मनाते हैं हम लोग तो उसकी थीम हमारे लिए बहुत ज़रूरी होती है, मतलब क्या थीम है, किस बेस पे मनाया जा रहा है, क्योंकि जब भी कोई डे बनाते हैं तो उसकी थीम जरूर इंपॉर्टेंट होती है। तो 2021 में वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम, आपका वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम जो डे है इसकी थीम क्या है ये बताना आपको, इसकी थीम लाइन क्या है, कहा इसकी थीम लाइन क्या है, ये क्वेश्चन पूछा गया। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे जो है आपका है इसकी थीम क्या है, जल्दी बताएंगे इसकी थीम है क्या, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे की थीम क्या है। तो information as a public good, journalism without fear और favour, safety of women and men journalist and media workers, या इनमें से कोई नहीं, या नन ऑफ the above, इनमें से कोई नहीं। कौन सा होगा? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से कोई नहीं। क्या ऑप्शन होगा ये चारों में से बताना आपको, चारों में से क्या ऑप्शन होगा आपका? Information as a public good, journalism without a fear of और फेवर, या safety of women and men journalist media workers, या उपरोक्त में से कोई नहीं। क्या होगा इसका? तो देखें क्या इसका होगा थीम। तो कहते हैं इसमें से जो है information as a public good, इसका जो आपका थीम लाइन होगा क्या होगा? Information as a public good यहाँ पे होगा। तो जानते रहिएगा क्या होगा, information as a public good. तो ये सिंपली आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये पूछा सकता है 2021 का जो आपका थीम है वो क्या होने वाला, तो that is ये थीम आपका यहाँ पर होगा, ठीक है। तो ये आपका होगा यहाँ पर information as a public good, ठीक, तो आपका हो जाएगा यहाँ पर एज अ ए ऑप्शन, ठीक। नेक्स्ट पे आते हैं, अंतरराष्ट्रीय श्रम दिवस कब मनाया था? जैसे मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था इंटरनेशनल लेबर डे कब मनाया जाता है। तो इंटरनेशनल लेबर डे की शुरुआत ये कब हुई, कब मनाया जाता है? फर्स्ट ऑफ मई को मनाते हैं। इंटरनेशनल लेबर डे की शुरुआत हुई। कहते हैं श्रमिकों के योगदान को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं इस दिन और अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस मनाते हैं। कहते हैं श्रद्धांजलि दी जाती जो 1886 हेमा मार्केट के दंगों में जान गंवा दी थी। इस दिन हम लोग क्या करते हैं, इस दिन हम लोग हे मार्केट के में जो लोगों ने दंगे में यहाँ पर अपनी जान गंवाई थी उनके मेमोरी में ये दिन मनाया जाता है। 1886 में एक दंगा हुआ था हे मार्केट में, उसके योग उसके लिए जो हम लोग श्रद्धांजलि देते हैं वो लेबर डे के रूप में यहाँ पर श्रद्धांजलि दी जाती है, ठीक है। अब बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। हाल ही में किस टीके ने विश्व स्वास्थ्य संगठन मतलब वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन से आपातकालीन उपयोग प्रमाणितता प्राप्त की है? हाल ही में किस देश के टीके ने विश्व स्वास्थ्य संगठन से आपातकालीन उपयोग मान्यता प्राप्त की है? तो आपका ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनिका, फाइजर बायोनटेक, मॉडर्ना या स्पुतनिक फाइव ने किसने प्राप्त की है? यहाँ पर वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन से अपनी परमिशन ली है कि वो यहाँ पर दुनिया में इमरजेंसी यूज़ के लिए उसे यूज़ कर सकता है। तो किसने की है यहाँ पर आपको मिलता है वैलिडेशन किसको दी गई? तो मॉडर्ना को वैक्सीनेशन के लिए यहाँ पे अप्रूवल मिला है, इसको मॉडर्ना को दिया गया। उसके बाद बहुत सारी वैक्सीनेशन को मिल चुका है डब्ल्यू एच ओ से, आपने देखा होगा चाइना की दूसरी वैक्सीन को भी अभी मिल चुका है वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट। तो मॉडर्ना वैक्सीन है यहाँ पर M R N A one two seven three को आपातकालीन प्राधिकरण के तहत क्या पांचवा वैक्सीन बन गया है। डब्ल्यू एच ओ से वैलिडिटी पाने वाला है पांचवा वैक्सीन था मॉडर्ना, जो एम आर एन ए पे बना हुआ, मैसेंजर आर एन ए पे बना हुआ है ये, तो ये एम आर एन ए पे बना हुआ है, ठीक है। तो इसको बात करते हैं किस पर बना, एम आर एन ए पे ये बना हुआ मॉडर्ना पे, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट पर आएंगे, बात करेंगे। अगला क्या कहता है, hello Divyanshu Maurya ji. Next question है, जगमोहन मल्होत्रा ने कितनी बार दिल्ली के उपराज्यपाल के रूप में कार्य किया है? जगमोहन मल्होत्रा ने दिल्ली के उपराज्यपाल के रूप में कितनी बार कार्य किया? दो बार, एक बार, तीन बार या इनमें से कोई नहीं? बताएंगे कितनी बार, दो बार, तीन बार या इनमें से कोई नहीं। तो कहते हैं कितनी बार किया है काम, दो बार यहाँ पे काम किया है। जगमोहन मल्होत्रा ने दो बार दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर होने का काम किया है। लेफ्टिनेंट गवर्नर मतलब क्या, दो बार रहे कब, नाइनटीन एट्टी से लेकर एटी वन तक और दोबारा रहे एटी टू से लेकर एटी फोर तक। तो बहुत दो बार इन्होंने क्या किया है आपके यहाँ पर लेफ्टिनेंट गवर्नर होने का काम किया है। किसने? जगमोहन मल्होत्रा ने। तो लेफ्टिनेंट गवर्नर होने का काम कितनी बार किया है? दो बार, ठीक, क्लियर रखें कितनी बार हुआ, दो बार उन्होंने लेफ्टिनेंट गवर्नर होने का काम किया है यहाँ पर। आगे पूछा गया, कोविड नाइन्टीन महामारी को देखते हुए नेपाल सरकार ने भारत के साथ किस सीमा बिंदुओं को बंद करने का फैसला लिया है? <clears throat> मतलब कितनी सीमा बिंदुओं को या किस सीमा बिंदुओं को बंद करने के बाद क्या है, भारत के साथ किस सीमा बिंदुओं को बंद करने का फैसला लिया गया है या पूछा गया है। नेपाल सरकार ने फैसला लिया है कोविड नाइन्टीन के तहत कि भारत से कोई वहां पर वैक्सीन कोविड नहीं लेकर ना जा पाए, इसलिए उन्होंने अपनी देश की सीमा भारत के साथ बंद करने का फैसला ले लिया है। तो कौन सी सीमा बंद करने का फैसला लिया, तो क्वेश्चन पूछा गया। पैंतीस में से बाईस, टोटल हमारी कितनी पॉइंट्स है, पैंतीस पॉइंट है, जिनमें से बाईस पॉइंट जो है नेपाल सरकार ने बंद करने का फैसला लिया है और तेरह बॉर्डर पॉइंट और के बीच काम करेंगे। कितने बीच के बीच काम करेंगे? देखो बाईस जब बंद हो जाएंगे बचे होंगे कितने, तेरह ही बचेंगे, तो तेरह बॉर्डर पॉइंट काम करेंगे, बाकी बाईस बॉर्डर पॉइंट बंद हो जाएंगे। सबसे बड़ी बात आपको देखना, भारत और नेपाल के बीच में कितने पॉइंट हैं, ये पूछा गया, पॉइंट पर कितना है जान लीजिए, टोटल पॉइंट पैंतीस है।
जिसमें से 22 क्लोज रहेंगे और केवल 12 पॉइंट और 13 पॉइंट ऐसे होंगे जो बॉर्डर पर काम करेंगे, बाकी सारे के सारे क्या रहेंगे, क्लोज रहेंगे। ठीक है, सारे पॉइंट क्या रहेंगे, क्लोज रहने वाले। तो कोविड नाइन्टीन महामारी में जब हमारा साथ नेपाल ने 35 में से 22 पॉइंट बंद कर दिए थे। अगला क्वेश्चन जो पूछा गया, पश्चिम बंगाल का सबसे लंबे समय तक रहने वाले मुख्यमंत्री कौन है? देखो यहाँ पे क्वेश्चन ध्यान समझिएगा, यहाँ पे पश्चिम बंगाल दिया हुआ है, इंडिया नहीं दिया हुआ। इंडिया दिया होता तो हम लोग सिक्किम के चीफ मिनिस्टर को सबसे लंबे समय तक मानते, चैमलिंग को मानते कि सबसे लंबे समय तक चीफ मिनिस्टर रहे। यहाँ पे पर्टिकुलर एक स्टेट की बात की गई, कंट्री की बात नहीं की गई। तो स्टेट में पश्चिम बंगाल में सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहने का टारगेट या सबसे बड़े लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहने का जो रिकॉर्ड है किसके नाम है? तो आपको बता दें दुनिया भारत में भी दूसरे नंबर पे आते हैं ज्योति बसु जी, पवन चैमलिंग के बाद ज्योति बसु आते हैं दूसरे नंबर पर, और ये वेस्ट बंगाल के ही मुख्यमंत्री थे। अभी आप देख रहे होंगे उड़ीसा के मुख्यमंत्री भी बहुत लंबे समय से हैं, लेकिन अभी उन्होंने रिकॉर्ड नहीं तोड़ा है। तो यहाँ पे आएगा ज्योति बसु। ज्योति बसु जी जो थे बहुत लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहे हैं आपके वेस्ट बंगाल के। अभी ममता बनर्जी का लंबा कार्यकाल चलेगा, उनके बाद भी कहते हैं दूसरे सबसे लंबे कार्यकाल तक रहने वाले मुख्यमंत्री हो जाएंगे वो। 23 इयर्स तक ये मुख्यमंत्री रहे हैं पश्चिम बंगाल के और सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री रह रहे हैं और भारत में दूसरे सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहने का श्रेय भी इन्हीं को जाता है। तो कौन होगा यहाँ पर? यहाँ पर हो जाएंगे आपके ज्योति बसु जी हो जाएंगे, जिसका लंबा समय तक कार्यकाल चला कहाँ पर? वेस्ट बंगाल में। और सेकंड सबसे ज़्यादा लंबे समय तक कार्यकाल किसका है? ममता बनर्जी जी का है। और भारत में अगर पूछा जाए सबसे लंबे समय तक कार्यकाल किसका रहा मुख्यमंत्री के तौर पर, पवन चामलिंग सिक्किम के जो मुख्यमंत्री हैं उनका रहा है, वो सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री यहाँ पर रहे हैं। ठीक है, सिक्किम के मुख्यमंत्री भारत के सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहने वाले हैं ये। ठीक, नेक्स्ट पर आते हैं। पश्चिम बंगाल में पूछा गया क्वेश्चन, पश्चिम बंगाल में कितनी बार राष्ट्रपति शासन लग चुका है अब तक? जैसे यूपी में अब तक 10 बार राष्ट्रपति शासन लग चुका है उत्तर प्रदेश में, तो वही पूछा गया पश्चिम बंगाल में सबसे पहले सबसे कितनी बार राष्ट्रपति शासन लगा है। और राष्ट्रपति शासन को हम लोग कहते हैं संवैधानिक आपातकाल भी कहते हैं, आपका कहते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी भी कहते हैं। आर्टिकल नंबर 356 और 365 में इसको डिक्लेयर किया गया है। आर्टिकल 356 और 365 में से डिक्लेयर किया गया। 56 क्या कहता है? देखो 356 कहता है आपका यहाँ पे आर्टिकल नंबर 356, ये कहता है आपका 356 जो आर्टिकल है ये कहता है आपकी राज्य की कोई भी संवैधानिक व्यवस्था विफल हो जाए। और आर्टिकल 365 क्या कहता है? आर्टिकल 365 कहता है कि अगर राज्य में राज्य सरकार केंद्र सरकार के आदेशों का पालन ना करे, अगर राज्य सरकार केंद्र सरकार के आदेशों का पालन ना करे तो आपका 365 के तहत राष्ट्रपति शासन लग जाएगा। और अगर राज्य की संवैधानिक व्यवस्था विफल हो गई तो आपका 356 के तहत लग जाएगा।
दूसरा, ये मैक्सिमम कितने साल तक रह सकता है? मैक्सिमम थ्री इयर्स तक रह सकता है। आपका जो राष्ट्रपति शासन है कितने साल तक रह सकता है? मैक्सिमम थ्री इयर्स तक, और वो भी कितने, सिक्स सिक्स मंथ के गैप पर होगा, छः छः महीने के अंतराल पे इसको परमिशन लेनी पड़ेगी। उसके बाद अधिकतम इसको हम तीन साल तक आगे बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ कितनी बार लग चुका है? कहते हैं तीन बार लग चुका है। कहाँ पे? पश्चिम बंगाल में राष्ट्रपति शासन कितनी बार लगा है? सॉरी, चार अवसरों पे लगा है। कितनी बार? चार बार लगा है यहाँ पर राष्ट्रपति का शासन। 68 और 74 के बीच में चार लगा, उसके बाद 77 के बाद कभी भी यहाँ पर राष्ट्रपति शासन नहीं लगा। तो 1968 से लेकर 1977 के बीच में चार बार लगा, उसके बाद कभी भी राष्ट्रपति शासन यहाँ नहीं लगा। अब कहते हैं सबसे पहले राष्ट्रपति शासन कहाँ पे लगा था? सबसे पहले लगा था पंजाब में। सबसे पहले शासन लगा राष्ट्रपति शासन पंजाब में लगा था। ये पूछा जाता है 1951 में ही पंजाब में लग गया था। क्लियर है इतना? ठीक है, क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं आगे। पूछा गया किसे भारतीय रिजर्व बैंक के उप गवर्नर के रूप में नियुक्त किया गया? क्वेश्चन पूछा गया किसे भारतीय रिजर्व बैंक के उप गवर्नर, आपको पता होगा डिप्टी गवर्नर आपके आरबीआई में कितने होते हैं? चार डिप्टी गवर्नर होते हैं आरबीआई में, आप ध्यान रखिएगा। आपके आरबीआई में गवर्नर, डिप्टी गवर्नर कितने होते हैं? गवर्नर चार होते हैं और एक गवर्नर होते हैं। तो एक गवर्नर और चार डिप्टी गवर्नर होते हैं। चार डिप्टी गवर्नर में से पूछा गया किसे उप गवर्नर के रूप में नियुक्त किया गया, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। किसे डिप्टी गवर्नर के रूप में नियुक्त किया गया। रिसेंटली अभी आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो रिसेंटली पूछा गया आपके जो डिप्टी गवर्नर हैं कौन से? टीबी रविशंकर, इन्हें डिप्टी गवर्नर के रूप में नियुक्त किया गया यहाँ पर, और रिजर्व बैंक के उप गवर्नर के रूप में। और ध्यान दिया गया, कहा गया कि जब भी जीपी कानूनगो 2000 क्या हुए हैं, ये सेवानिवृत्त हो गए हैं, ये क्या हुए हैं, रिटायर हुए हैं अभी रिसेंटली दो नौ आपका दो अप्रैल उन दो हज़ार इक्कीस को, दो अप्रैल 2021 को इनको रिटायर हुए हैं। ये कौन? कानूनगो। और इन्हीं के जगह आपके जो अग, अगले जो बचे हुए डिप्टी गवर्नर कौन से हैं, तो इनको रिटायर किया गया है, इनकी जगह पे आए हैं टीबी रविशंकर। और बाकी के तीन गवर्नर हमारे कौन, क्योंकि चार होते हैं ना, तो बाकी के डिप्टी गवर्नर है एम राजेश्वर राव, माइकल पात्रा और महेश कुमार जैन। ये आपके बचे हुए तीन गवर्नर हैं जो आपके और भी होंगे। तो कुल मिला के चार डिप्टी गवर्नर हैं। और आप जानते हैं गवर्नर कौन है इस समय आपके आरबीआई की, जल्दी कमेंट बॉक्स में बताइए आरबीआई के गवर्नर कौन है, आरबीआई के गवर्नर कौन है ये बताना है आपको। इस समय आरबीआई के गवर्नर कौन है बताइए आप जल्दी से। आरबीआई के इस समय जो गवर्नर है वो आपके हैं शशिकांत दास जी। आरबीआई के जो गवर्नर हैं उनका नाम है शशिकांत दास। लेकिन चार डिप्टी गवर्नर्स होते हैं जिसमें आप देख रहे होंगे टी पी टीबी रविशंकर, रविशंकर तो है ही हैं, एम राजेश्वर राय, माइकल पात्रा और महेश कुमार जैन। अगर आपसे पूछा है क्या कौन है, महेश कुमार जैन भी आपके इस समय डिप्टी गवर्नर हैं। ठीक है, तो ये आप जानते हैं महेश कुमार जैन। नेक्स्ट पे आते हैं अगला ट्विटर ने अभी यहाँ पर रिसेंटली देखा, ट्विटर को बैन लगाने की बात की है। ट्विटर ने निम्नलिखित में से किस बॉलीवुड अभिनेत्री को स्थायी रूप से निलंबित कर दिया है? मतलब कहा गया स्थायी रूप से परमानेंटली अब वहां पर उस पर कोई कारनामा नहीं कर पाएंगे, मतलब परमानेंट कर दिया है, टेम्परेरी नहीं, परमानेंटली। ध्यान रखिए किस बॉलीवुड अभिनेत्री को, तो आपके अंदाजा थोड़ा लगने लगा होगा और आप सही, आई होप सही सोच भी रहे होंगे। परमानेंटली बैन कर दिया है या सस्पेंड कर दिया है उनके अकाउंट को, तो किसको कर दिया है? कंगना रनौत को, सारा अली खान को, मौनी राय को, श्रद्धा कपूर को। देखो पहले ऑप्शन के बाद दूसरा, तीसरा, चौथा ऑप्शन जो है वो कभी किसी तरह से एक्टिवेट नहीं रहता है किसी भी तरह ऑप्शन में, आप देखते होंगे। ये इनका कोई दुनिया से मतलब ही नहीं है, किसी का अपने बारे में अपना फोटो डाल दें ये बहुत है, अपने बारे में बता दें, वो भी यहाँ नहीं इंस्टा पे करते हैं कारनामा बस। ये ये तीनों तो बेचारी इंस्टा वाली लड़कियां हैं, इनको तो कोई मतलब ही नहीं उन चीज़ों से दुनिया के। सबसे ज़्यादा जो न्यूज़ में रहने वाली जो आपकी एक्ट्रेस हैं वो है कंगना रनौत, जिन्होंने बहुत सारे अपने जो बयानों से काफ़ी रहती हैं चर्चा में ये। तो हेटफुल कंडक्ट नीति के तहत किया, नीति कौन सी, पॉलिसी कौन सी लगाई है? हेटफुल कंडक्ट की पॉलिसी लगाई है। और अभद्र ट्वीट्स पर बॉलीवुड अभिनेत्री कंगना रनौत को परमानेंटली सस्पेंड कर दिया गया है, मतलब अब वो वहां पर ज़्यादा कोई कमेंट होंगे नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो जल्दी से आप लोग यहाँ पे कमेंट करते रहें और लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा सेशन को। सेशन को लाइक और शेयर करते रहें बीच बीच में, और अपने दोस्तों को भी शेयर करते रहें। तो यहाँ पे कंगना रनौत को किस कंडक्ट के तहत किया गया है? हेटफुल कंडक्ट के नीति के तहत उन्हें अभद्र टिप्पणी और ट्वीट्स को लेकर यहाँ पे क्या कर दिया गया, उनका अकाउंट यहाँ पर परमानेंटली सस्पेंड कर दिया गया है। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पर। आईपीएल जो हमारा है इंडियन प्रीमियर लीग, जो कि अचानक से बीच में रोक दिया गया। अब क्वेश्चन आता है कितने दिनों के लिए रोक दिया गया, ये क्वेश्चन आया कितने दिनों के लिए आपके आईपीएल को यहाँ पे रोका गया है। अब आईपीएल को कितने दिनों के लिए रोका जाएगा? अब आपने शायद न्यूज़ देखी हो, आप जानते भी हो, क्योंकि क्रिकेट के बारे में अगर इंडिया में किसी बच्चे से आप पूछेंगे तो शायद उतना क्रिकेट के खिलाड़ी का ना कानून ना पता हो, जो नया बच्चा है उसको इतने रिकॉर्ड्स ना पता हो जितना उस देखने वाले लोगों को क्रिकेट के रिकॉर्ड पता होते हैं। तो जल्दी बताएंगे। यहाँ क्वेश्चन पूछा गया आईपीएल जो हुआ कितने समय के लिए स्थगित हुआ, तो आईपीएल इस बार अनलिमिटेड, मतलब कोई भी निश्चित सीमा नहीं है, अनिश्चित काल के लिए निलंबित किया गया है, क्योंकि जब कोविड का इतने केस बढ़ने लगे, टीम में भी कोविड केसेस मिलने लगे, जो आईपीएल की टीम के क्रिकेटर्स में, मैनेजमेंट स्टाफ में, वहां पे एक देखा होगा आपने यहाँ पे जो बबल बनता था जोन वो भी खत्म हो गया। तो ये पूछा गया कौन से, तो अनिश्चित काल के लिए बनाया गया। और बायो बबल भी वहां पे क्या हो गए, क्रैश हो गए, बायो बबल भी एक तरीके से वहां पे काम नहीं कर पाया, तो कोविड नाइन्टीन के मामले बढ़े और उसे अनिश्चित काल के लिए क्या कर दिया गया, स्थगित कर दिया गया। कहते हैं अब जो अगला हमारा जो आगे बचे हुए यूएई के खेल होंगे वो यूएई में होंगे, मतलब जो आईपीएल के बचे हुए गेम्स होंगे उनको यूएई में कराया जाएगा, ऐसी मीटिंग वहां पर हुई है। चलिए बात करते हैं आगे। सत्यजीत रे की पुस्तक है another doses dozen stories. Satyajit Ray Bengali से अंग्रेजी में अनुवाद किया गया इनका। उनकी पुस्तक का नाम क्या है, अनदर डजन स्टोरीज। तो ये क्वेश्चन आपका एग्जाम में आ सकता है, ये पुस्तक किसकी है, या ये आ सकता है इसको जो ट्रांसलेट किया गया वो किसने ट्रांसलेट किसने किया है।
कहा ट्रांसलेट के बारे में पूछा जा सकता है किसने ट्रांसलेट किसने किया है, और ट्रांसलेट करने के बाद जानकारी जो दी जाएगी किसने किया है, तो अनदर डजन स्टोरीज जो बंगाली से अंग्रेजी में अनुवाद किया गया है किसने किया? सत्यजीत रे ने पूछा कि पुस्तक को किसने किया है, अब आप बताइए किसने किया, तो इंद्राणी मजूमदार, इंद्राणी मजूमदार जी ने सत्यजीत रे की जो पुस्तक थी अनदर डजन स्टोरीज का बंगाली से अंग्रेजी में अनुवाद किया और पुस्तक 2 मई 2021 को 100वीं जयंती पर जारी की गई थी। मतलब जो इनकी पुस्तक, जो इनका ट्रांसलेशन था, जो इनकी स्टोरीज का सत्यजीत रे की हंड्रेड एनिवर्सरी थी उनकी, उस दिन पर उसको रिवील किया गया और पुस्तक के अग्रभाग में शर्मिला टैगोर ने लिखा है और, और पेंगुइन इंडिया द्वारा प्रकाशित किया गया है। जो अग्रभाग है उसको लिखा है शर्मिला टैगोर जी ने। शर्मिला टैगोर जी ने जो अग्रिम पंक्तियां हैं उसने उन्होंने लिखी हैं और इसको जो पब्लिश किया है पेंगुइन इंडिया ने इसको पब्लिश किया। तो इंद्राणी मजूमदार ने उनकी जो बंगाली से जो पुस्तक थी उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया। पुस्तक किसकी थी? सत्यजीत रे की। पुस्तक का नाम क्या था? अनदर डजन स्टोरीज। और शुरुआती पन्नों में लिखा किसने है? शर्मिला टैगोर जी ने। शुरुआती पन्ने किसने लिखे हैं? शर्मिला टैगोर जी ने इस पे लिखे हैं और ये शायद आपने देखा होगा। चलिए जल्दी से कमेंट करिए यहाँ पर क्या होगा इसका आंसर, बाकी लोग बताएंगे, ठीक है। बाकी लोग जल्दी से सेशन में शेयर करते रहेंगे और बताते रहेंगे क्या होगा नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। तो जल्दी से देवांशु जी, विविध और प्रिंस सभी लोग यहाँ पर शेयर करते हैं सेशन। अगला, ग्यारहवें दादा साहब फाल्के पुरस्कार इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल 2021, ग्यारहवां Dada Saheb Phalke international film festival 2021 में किस फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ जूरी जीता है? किस फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ जूरी का अवार्ड जीता है? ग्यारहवें Dada Saheb Phalke international film festival 2021, ग्यारहवें जो यहाँ पर है, आपने किस फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ जूरी का पुरस्कार जीता है ये बताना है आपको, किसने जीता है। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा किसने जीता है, तो ये आपसे यहाँ पूछा गया। तो ये ग्यारहवें दादा साहब फाल्के जो अवार्ड है तो किसने जीता है ये, तो कहते हैं जंगल क्राई, पैरासाइट्स, अंग्रेजी मीडियम या तान्हाजी द अनसंग वॉरियर। तो किसने सर्वश्रेष्ठ जूरी का अवार्ड जीता है इलेवेंथ दादा साहब फाल्के पुरस्कार में? तो आप बताएं किसने जीता। तो कहते हैं यहाँ पर सबसे पुरस्कार जीता सागर बेलारी द्वारा निर्देशित जंगल क्राई। सागर बेलारी द्वारा यहाँ पे इन्होंने निर्देशित किया था। कौन से डायरेक्टर थे इसके? सागर बेलारी। इनके द्वारा निर्देशित की गई पुस्तक जंगल क्राई ने ग्यारहवें दादा साहब फाल्के पुरस्कार में बेस्ट जूरी का अवार्ड जीता। क्या? बेस्ट जूरी का अवार्ड यहाँ पर जीता गया। किसका? बेस्ट जूरी का अवार्ड इन्होंने जीता यहाँ पर। इलेवेंथ जो आपका दादा साहब फाल्के पुरस्कार रहा उसमें। क्लियर है इतना? आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। कहते हैं ग्रीन ग्रांट स्कीम की घोषणा कब की गई थी? ग्रीन ग्रांट स्कीम की घोषणा कब की गई थी ये बताना आपको। ग्रीन ग्रांट स्कीम की घोषणा कब हुई? तो बजट 2019-20 में, बजट 2018-19 में, बजट 2020-21 में, बजट 2021-22 में। तो आप कहते हैं ग्रीन ग्रांट स्कीम की योजना कब की गई? 21 और 22 में।
ठीक, 21-22 में की गई। ग्लू ग्रांट स्कीम कहते क्या है? ग्लू ग्रांट स्कीम कहते हैं भारत में उच्च शिक्षा आयोग की स्थापना का प्रस्ताव दिया है, जिसमें मानक स्थापना, मान्यता, विनियमन और वित्त पोषण, मतलब कि स्टैंडर्ड सेटिंग और चार अलग अलग अंग शामिल है इसमें। तो ये डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे दी गई, मानक स्थापना, मान्यता, विनियमन, वित्त पोषण, ये चार अलग अलग चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं। तो ये चार अलग अलग चीज़ों के यहाँ पर रेगुलेट किया गया है। ठीक, तो ये ऑप्शन यहाँ पर इंपॉर्टेंट होगा। और ये देखा ग्लू ग्रांट स्कीम के तहत इसकी घोषणा हुई है। ठीक है, तो ग्लू ग्रांट स्कीम के तहत इसकी क्या की गई है, इसकी घोषणा यहाँ पर हुई है। तो जानते रहेंगे यहाँ पर ग्लू ग्रांट स्कीम। क्लियर है। नेक्स्ट पे आते हैं, किस मंत्रालय ने, यहाँ पे देखें, किस मंत्रालय ने using glue grant to develop education hubs पर वेबिनार आयोजित किया? मतलब किस मंत्रालय ने इस पर वेबिनार बनाया था, using glue grant to develop education hubs. तो ये ग्लू ग्रांट को यूज करके, जो हायर एजुकेशन को यूज करके किसमें कहा गया था आपके एजुकेशन हब्स डेवलप करने की बात की, तो ये किसने किया था? तो जल्दी बताएं ये किसने किया था। तो पूछा गया किसने किया, शिक्षा मंत्रालय, मतलब एजुकेशन मिनिस्ट्री ने किया था। यहाँ पर शिक्षा मंत्रालय ने, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने glue grant develop education hubs, तो ये क्वेश्चन आ सकता है। ये वेबिनार का नाम है, इस वेबिनार को किसने किया था? ग्लू ग्रांट। ग्लू ग्रांट का संबंध क्या है? हायर एजुकेशन से, तो टू डेवलप एजुकेशन हब्स, तो ये किया मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, ये आपका शिक्षा मंत्रालय। इसका पुराना नाम क्या था मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का, जल्दी बताएं। मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन को और किस नाम से जाना जाता था, ये बताना है। मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन जो आपका है इसको और किस नाम से हम लोग जानते थे, जल्दी बताएं। मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन को और किस नाम से जानते थे? तो आपको बताएं मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन को हम लोग जानते थे, एजुकेशन मिनिस्ट्री को एचआरडी, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट कहते थे, मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदल के अब क्या हो गया है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन हो गया है। ठीक है, आगे चलते हैं नेक्स्ट पर। अगला क्या है, दुनिया के पहले आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जहाज, world first artificial intelligence ship का नाम क्या है, जल्दी बताएं। दुनिया के सबसे पहले आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जहाज, मतलब world first artificial intelligence ship का नाम क्या है? मेफ्लावर 400, HMSS ब्रिटानिक या फ्रेंड्स ऑफ द हनले या यूएसएस एसेक्स। क्या नाम है उस पहले आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाले जो जहाज का, जो हमारे दुनिया का फर्स्ट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस शिप है, उसका नाम क्या है? ये सबसे इंपॉर्टेंट चीजें हैं, बता सकते हैं आप लोग। एक भी क्वेश्चन का आंसर आप लोग दे नहीं रहे हैं, इसका मतलब लगता है सारे क्वेश्चन हवा में आ रहे हैं क्या ये? देखो, ज्यादा सिंपल क्वेश्चन पूछना मतलब आप लोगों के साथ मजाक करना है। ये क्वेश्चन वो हैं जो कभी आपके दिमाग में आएंगे और रिसेंटली ये बहुत न्यूज़ में रहे मई के महीने में, इसलिए मैंने ये क्वेश्चन आपको यहाँ दिया। मैंने कहा कि मई महीने के जितना भी Static GK होगा वो सारा मैं आपसे पूछने की कोशिश करूंगा और आप शायद वहाँ पे आंसर देने के भी आ, आ, हालात में होंगे। तो जल्दी बताएं, दुनिया का सबसे पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जहाज जो है, यहाँ पूछा गया कि नाम क्या है उसका, तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो उसका नाम मे फ्लावर 400 है।
क्या नाम है? मे फ्लावर 400 पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जहाज है जो कि दुनिया का सबसे पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जहाज इसको बनाया गया। आर्टिफिशियल मतलब होता है कृत्रिम, आपका जो यहाँ पर बुद्धिमत्ता के ऊपर निर्धारित, मतलब कंप्यूटर बेस कह सकते हैं उसको। तमिलनाडु में सबसे लंबे समय तक कार्यकाल में रहे मुख्यमंत्री कौन? देखो न्यूज़ क्या क्यों रही, क्योंकि तमिलनाडु में इलेक्शन हुआ है, केरल में इलेक्शन हुआ, पुडुचेरी में इलेक्शन हुआ है, वेस्ट बंगाल में इलेक्शन हुआ है, असम में इलेक्शन हुआ है। रिसेंटली पांच राज्यों में इलेक्शन, आपके चार राज्यों और एक यूनियन टेरिटरी में इलेक्शन हुआ है। कौन कौन से राज्य में हुआ? असम में हुआ है, वेस्ट बंगाल में हुआ है, केरला में हुआ है, तमिलनाडु में हुआ है और पुडुचेरी में हुआ है। तो इन राज्यों में इलेक्शन अभी करवाया गया। तो ये आपके इलेक्शन होने के बाद इसलिए पूछा कि तमिलनाडु में सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री कौन रहा है? के कामराज रहे हैं या एम के स्टालिन रहे हैं या जयललिता रही हैं या एम करुणानिधि रहे हैं? तो सबसे लंबे समय तक जो यहाँ पर मुख्यमंत्री रहने का श्रेय रहा है वो तमिलनाडु में एम करुणानिधि को रहा है। किसको रहा? एम करुणानिधि जो है तमिलनाडु के सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहे हैं ये। तो एम करुणानिधि रहे हैं सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री। जयललिता जी को वहाँ लोग क्या बोलते थे? माँ के नाम से, अम्मा बोलते थे। वहाँ पर लोग उनको अम्मा के नाम से संबोधित करते थे। तो करुणानिधि जी को कहा गया सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहने का श्रेय है तमिलनाडु के। तमिलनाडु में सबसे कम समय तक मुख्यमंत्री कौन रहा? अगर ये पूछा है सबसे कम समय तक मुख्यमंत्री रहने का श्रेय किसको मिला है, जल्दी बताएं, सबसे कम समय तक मुख्यमंत्री कौन रहा है यहाँ पर। सेशन को आप लोग लाइक और शेयर करते रहेंगे दोस्त, यहाँ पे लाइक और शेयर कर दीजिएगा, ज़्यादा बेहतर होगा। तो तमिलनाडु में सबसे कम समय तक का, सबसे कम कार्यकाल पर मुख्यमंत्री रहने का मुख्यमंत्री कौन है? तो वी एन जानकी रामचंद्रन, ओ पनीरसेल्वम और एडापी के पलानी स्वामी या एम जी रामचंद्रन। तो सबसे कम समय तक मुख्यमंत्री कौन रहे हैं? तो वी एन जानकी रामचंद्रन। तो ध्यान रखें वी एन जानकी रामचंद्रन। आप जानते हैं वी एन का फुल फॉर्म भी होता है, लेकिन बहुत लंबा नाम हो जाएगा, वी एन जानकी रामचंद्रन। देखो दो रामचंद्रन है, एक एम जी रामचंद्रन है, एक वी एन जानकी रामचंद्रन है। तो दोनों पे आप ध्यान रखिएगा, दोनों के सब आपके जो सर नेम है सेम है। यहाँ भी रामचंद्रन है, यहाँ भी रामचंद्रन, लेकिन आप कौन से सबसे कम लंबे समय तक रहे? तो जो लंबे रामचंद्रन है, मतलब वी एन जानकी रामचंद्रन जिनका नाम लंबा है, थोड़ा बहुत लंबे नाम वाले हैं, वो सबसे कम कार्यकाल वाले हैं। मतलब सबसे कम कार्यकाल उनका है जिनका नाम बहुत लंबा है। तो वी एन राम जानकी रामचंद्रन सबसे कम कार्यकाल वाले मुख्यमंत्री रहे हैं यहाँ पर। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए। इनका कार्यकाल कितने दिन तक का? केवल 23 डेज के लिए मुख्यमंत्री बने थे तमिलनाडु में, केवल 23 दिन के लिए, ठीक है, केवल 23 दिन के लिए मुख्यमंत्री बने थे। बाकी लोग भी आप सेशन को अपने दोस्तों को शेयर कर दें जो ग्रुप पे जहां भी आप अवेलेबल हो, और चीज़ों को आगे बढ़ाते रहें, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं।
भारत में पहले अभिनेता से मुख्यमंत्री कौन थे, बने थे? भारत में पहले अभिनेता से मुख्यमंत्री कौन बने थे? सबसे पहले जो ऐसे इंसान जो चीफ मिनिस्टर बने, पहले आपके क्या थे, एक्टर थे, बाद में वो चीफ मिनिस्टर बने थे। तो कौन थे ऐसे? शत्रुघ्न सिन्हा तो मुख्यमंत्री कहीं बने नहीं। जयललिता भी मुख्यमंत्री बनी लेकिन वो अभिनेता नहीं थी, अभिनेत्री थी। और स्मृति ईरानी वो भी अभिनेत्री हैं लेकिन मुख्यमंत्री भी नहीं बनी है। तो आप बताएं एम जी रामचंद्रन, वी राम जानकी रामचंद्रन नहीं, ये एम जी रामचंद्रन है, छोटे नाम वाले जिनका कार्यकाल लंबा रहा है। तो एम जी रामचंद्रन है, ये मुख्यमंत्री बने थे, पहले एक्टर हुआ करते थे, बाद में ये मुख्यमंत्री बने। तो मुख्यमंत्री बने तो ये आपके पहले अभिनेता ऐसे थे जो ये मुख्यमंत्री बने थे। एम जी रामचंद्रन पहले ऐसे एक्टर थे जो बाद में चीफ मिनिस्टर तक बने थे, चीफ मिनिस्टर आप बने थे, स्टेट के सीएम बने थे ये, ठीक। तो एम जी रामचंद्रन। अब बात करते हैं विश्व थैलीसीमिया दिवस कब मनाया जाता है। थैलीसीमिया किसका रोग है आप जानते हैं, किससे संबंधित है? ब्लड से संबंधित रोग है ये। तो विश्व थैलीसीमिया दिवस कब मनाया जाता है? विश्व थैलीसीमिया दिवस कब मनाया जाता है? जल्दी बताएंगे, विश्व थैलीसीमिया दिवस कब मनाया जाता है? जल्दी से आप आंसर करेंगे यहाँ पर, और लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। विश्व थैलीसीमिया दिवस कब मनाते हैं? सात मई को, आठ मई को, दस मई को या एक मई को? तो क्वेश्चन पूछा गया कब मनाया जाता है, तो आठ मई को मनाते हैं थैलीसीमिया दिवस। तो वर्ल्ड थैलीसीमिया डे मनाते हैं आठ मई के दिन, क्लियर है। और यहाँ पर वर्ल्ड थैलीसीमिया डे मनाया गया उस जागरूकता बढ़ाने के लिए, जागरूकता थैलीसीमिया के बारे में जागरूकता बढ़ाई जाए। और ये मनाया जाता है कब? आठ मई के दिन ये मनाया जाता है, मतलब ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? Option number B. नेक्स्ट पर आते हैं, थैलीसीमिया क्या है, मतलब तो थैलीसीमिया है क्या, वो किस चीज़ का रोग है ये? तो कहते हैं हड्डियों का विकार है, मतलब डिसऑर्डर ऑफ बोन्स है, या नर्वस डिसऑर्डर है, या रक्त का विकार है, या फिर थायराइड विकार है, मतलब थायराइड डिसऑर्डर है। तो है क्या ये थैलीसीमिया विकार? तो कहते हैं रक्त विकार है क्या, तो ये ब्लड डिसऑर्डर है। क्या है ये? ब्लड डिसऑर्डर है। आप जानेंगे यहाँ पर क्या है ये, व्यक्तियों में थैलीसीमिया जो होता है तो शरीर में हीमोग्लोबिन और लाल रक्त कोशिकाओं के उत्पादन में क्षमता क्या हो जाती है, प्रभावित हो जाती है। आरबीसी या हीमोग्लोबिन का प्रोडक्शन क्या हो जाता है, वो इफेक्ट हो जाता है, इसे कहते हैं थैलीसीमिया रोग कहते हैं। आरबीसी या फिर कार्पोसिल्स जो होती हैं, ब्लड सेल्स होती हैं, वो क्या होती हैं, वो डिसऑर्डर हो जाती हैं, तो रक्त विकार को बोलते हैं यहाँ पर, ठीक है। <clears throat> आगे चलेंगे, विश्व थैलीसीमिया दिवस। विश्व थैलीसीमिया दिवस मतलब वर्ल्ड थैलीसीमिया डे 2021 की थीम क्या है? जैसे मैंने अभी बताया था प्रेस डे जो मनाया गया, प्रेस फ्रीडम ऑफ प्रेस मनाया गया था, उसका भी एक थीम था। तो वैसे पूछा गया विश्व थैलीसीमिया दिवस का थीम क्या है, ये बताना है। वर्ल्ड थैलीसीमिया दिवस का जो थीम है वो क्या है, मतलब थीम क्या थी, मतलब उसको किस बेस पे बनाया गया, इसका इस बार ऑब्जेक्टिव क्या रखा गया है। तो देखिए इस बार का जो थीम है कहा गया है health inequalities at the global thalassemia community. तो कहा गया इसमें इस बार का थीम क्या रहा है, Addressing health inequalities across the global thalassemia community. तो ये इस बार का थीम रहा है इसका। तो विश्व थैलीसीमिया का जो थीम है वो क्या है? Addressing health inequalities across the global thalassemia community. तो ये आपकी थीम है, याद रखेंगे क्योंकि 2021 के क्वेश्चन अगर पूछे जाएंगे तो ये थीम भी पूछी जा सकती है। 2021 के जितने भी आपके रहे हैं उसमें कभी कभी क्या होता है, पीछे कभी पूछ लेते हैं पिछले साल थीम क्या रहा है, उसके बारे में भी आपसे जानकारी यहाँ पर ली जा सकती है। ठीक है, अगला वेस्ट नाइल फीवर पूछा गया है। वेस्ट नाइल फीवर जो आपकी है के कारण मच्छरों को कौन सी प्रजाति है? कहा गया वेस्ट नाइल फीवर के फैलने का कारण मच्छर की कौन सी प्रजाति जिससे आपका ये फीवर फैल रहा है। तो वेस्ट नाइल फीवर जो आपका है ये रोग जो है किस मच्छर से फैल रही है? मच्छर से होने वाले दो रोग और जान लो, एक तो है मलेरिया और एक है डेंगू, ये भी मच्छर से फैलता है। और एक मक्खी से फैलता है, उसका नाम सीसी मक्खी से क्या होगा? स्लीपिंग सिकनेस। एक मक्खी से फैलता है जिसका नाम क्या है? स्लीपिंग सिकनेस, निद्रा रोग जो होता है। मलेरिया कौन से होता है? कहते हैं प्लाज्मोडियम से। किससे होता है? प्लाज्मोडियम से मलेरिया होता है। और डेंगू किससे होता है? कहते हैं कि रैबी, आपका जो मादा एनाफिलीज मच्छर होता है या मादा जो आपका मच्छर होता है एडीज, तो ये आपके आपके मच्छरों से फैलता है। तो डेंगू और ये, और दोनों मादा मच्छर ही होते हैं, एक आपका एनाफिलीज एक एडीज मच्छर होता है, मादा एनाफिलीज और मादा एडीज। अब यहाँ पूछा गया जो वेस्ट नाइल फीवर किसकी वजह से होता है, तो नाइल फीवर जो नदी वाला होता है, नाइल नदी जो, उसके बारे में बताया गया कि एक संक्रमित वायरल है जो क्यूलेक्स मच्छरों से फैलता है। किससे? क्यूलेक्स मच्छरों से फैलता है। जो नाइल नदी वाला रोग, वेस्ट नाइल रिवर जो फीवर है, ये क्यूलेक्स मच्छरों से होता है। मतलब कि आपका एनाफिलीज, मादा एनाफिलीज से क्या होता है? मलेरिया, और मादा एडीज से क्या होता है? डेंगू, और क्यूलेक्स से क्या होता है? West Nile fever. तो मच्छरों से तीन रोग आप जान चुके हैं, एनाफिलीज, एडीज और क्यूलेक्स। क्लियर है इतना? I hope so इतना क्लियर होगा। आप लोग इसको क्या करेंगे, शेयर कर देंगे दोस्तों को, और काफी हद तक आपको ये चीजें देखने को मिलेंगी। ठीक है, अब आगे बात करते हैं नेक्स्ट। किस देश के वैज्ञानिकों ने दुनिया की पहली गर्भवती मिस्र mummy, world first pregnant Egyptian mummy की खोज की है? आपको बताना किस ऐसी कौन सी वर्ल्ड की पहली जो आपकी प्रेग्नेंट इजिप्शियन ममी है उनकी खोज की है। तो जल्दी से बताइए इसके साथ जर्मनी, पोलैंड, रूस, जापान किसके साथ किया है, ये क्वेश्चन आप इसको बताएंगे। जर्मनी, पोलैंड, रूस, जापान किसके वर्ल्ड की फर्स्ट प्रेग्नेंट इजिप्शियन ममी की खोज की है, बताएं। जर्मनी, पोलैंड, रूस और जापान किसके साथ किसकी खोज की गई यहाँ पर, तो आपको बताना है। 23 नंबर क्वेश्चन क्या है इसका।
तो बता दें पोलैंड के पोलिश वैज्ञानिक जो थे टीम के अनुसार 2000 वर्षीय पुरानी महिला है, यहाँ पर सात महीने की प्रेग्नेंट गर्भवती यहाँ पर क्या हुआ है, आ, खोज की गई। तो पोलैंड में खोज की गई, कहाँ पर? पोलैंड में। तो देश, किस देश के वैज्ञानिक ने? पोलैंड देश के वैज्ञानिकों ने मिस्र की सात महीने की प्रेग्नेंट ममी की पहले खोज की। यहाँ पर सात महीने की प्रेग्नेंट थी ये, और दुनिया की पहली गर्भवती मिस्र की ममी है ये, फर्स्ट प्रेग्नेंट ममी है जिसको यहाँ पर खोज किया गया। वो सेवन्थ मंथ की पोलैंड के वैज्ञानिकों ने इसकी खोज यहाँ पर की है। ठीक है, पोलैंड के वैज्ञानिकों ने इस महिला ममी की खोज यहाँ पर की है। नेक्स्ट बात करते हैं, मदर्स डे मनाने के पीछे के विचार का श्रेय किसे दिया जाता है? मतलब क्वीन मैरी को, अन्ना जार्विस को, या आपके मिनी ब्राउन को, या मॉडे फीली को? किसको दिया जाता है मदर्स डे मनाने के पीछे का जो श्रेय है कि मदर्स डे मनाए जाने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो मदर्स डे मनाए जाने का श्रेय किसे दिया गया बताना है आपको, किसको कहा श्रेय दिया गया मदर्स डे मनाने के लिए। तो जल्दी से बताएंगे मदर्स डे मनाने के पीछे का जो विचार का श्रेय है किसे दिया जाता है। तो पहले पूछा कि मदर्स डे मनाता कौन है, ये जान लीजिए पहली बात। दूसरा, इसका श्रेय दिया किसको गया है ये भी जान लीजिए। तो मदर्स डे मनाने के पीछे श्रेय किसको दिया गया, तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया किसको दिया गया है, तो एनी जार्विस को दिया गया। एन जार्विस जो है इन्होंने 1858 में स्वच्छता की सुविधा और प्रदूषित पानी में कीड़ों को इस पीछे से कारणों के होने वाली मौत को सुधारने के लिए मदर्स वर्क डेज का आयोजन किया था। मतलब जो एन जार्विस ने स्वच्छता की सुविधा और प्रदूषित पानी में जो कीड़ों से और सीपेज से होने वाले जो मौत होती थी उसको सुधारने के लिए यहाँ पर मनाया था। तो एन जार्विस जो है उनको कहा जाता है मदर्स डे के ऊपर, मदर्स वर्क के डेज के लिए मनाया जाता है ये मदर्स वर्क डेज। तो ये मदर्स डे इसमें लिए क्या होता है, उसको मनाया गया। ठीक है, लास्ट में आखिरी क्वेश्चन पे आता है, ब्लैक फंगस रोग जो कि आफ्टर कोविड देखा जा रहा है लोगों में, ये किस वजह से होता है? ब्लैक फंगस रोग जो होता है कौन सी प्रजाति जिम्मेदार है इसके लिए? ब्लैक फंगस रोग के लिए कौन सी प्रजाति जिम्मेदार है? मतलब ब्लैक फंगस रोग जो लोगों में होता है उसके लिए किस प्रजाति का यहाँ पे जिम्मेदार होना माना गया है? तो ब्लैक फंगस डिजीज जो होती है, कहते हैं आफ्टर कोविड एक तरह से फंगल इन्फेक्शन होता है ये। तो कौन सी प्रजाति है जो ब्लैक फंगस होती है? कहते हैं ये उन लोगों में होती है जो कहते हैं इन मॉर्बिडिटीज से जुड़े हुए हैं। जैसे आपको क्या है, आपको डायबिटीज़ है हाई लेवल की, या आपके कोविड के दौरान आपकी डायबिटीज़ चेंज होती रही है, लंबे समय तक आप आईसीयू में रहे हैं, हॉस्पिटलाइज हुए हैं कोविड के दौरान, या फिर कहते हैं ज़्यादा अनइवन तरीके से आपने स्टेरॉइड का यूज़ किया है, ऐसे लोगों में और जिनकी इम्यूनिटी बहुत कमज़ोर है, जिन्होंने कोई ट्रांसप्लांट कराया है, या फिर आपने कोई आपको डिजीज़ रही हो, कैंसर जैसी डिजीज़ जिसमें आपकी इम्यूनिटी बहुत कमज़ोर हो गई हो, या बहुत ज़्यादा लेवल तक आपको कोरोना हो गया था उसमें आपकी इम्यूनिटी कमज़ोर हो गई और आप ऐसी जगहों पर गए जहाँ पे आपको ये चीज़ें हो गई, तो ये आपका ब्लैक फंगस रोग उनको हो गया। ब्लैक फंगस रोग में क्या होता है, आपके आप शरीर में एक फंगस जैसा रोग होगा, तो वो रोग होता है कौन सी प्रजाति इसमें कहते हैं म्यूकर मायोटिस, मायोटिसिस है कहते हैं, म्यूक्रोमाइसिटिस यहाँ पे होता है के कारण एक गंभीर और दुर्लभ कवक रोग कहते हैं एक लाख में कहीं एक इंसान को ये देखने को मिलता है।
बहुत ही दुर्लभ है, मतलब रेयर डिजीज़ है, बहुत रेयर केस में होती है ये डिजीज़। आप जान सकते हैं 25 से 26 करोड़ की आबादी उत्तर प्रदेश में है, जहां पर रोज़ 2 या 3 केस ही आपको देखने को मिल पाते हैं। अभी वो भी आफ्टर कोविड हो रहा है ऐसा, अदरवाइज इससे पहले किसी भी तरह उसमें नहीं देखा, क्योंकि इस दौरान सभी लोगों ने अलग तरीके की दवाइयाँ ली हैं जिसमें कि उसके बढ़ने के चांसेस हो गए हैं। और दूसरा गंद जहाँ पर नमी बहुत जमे रहती है वहाँ पे भी इसके चांसेस बढ़ जाते हैं होने के। तो इस तरह की कंडीशंस बहुत रेयर केस में मनुष्य की बॉडी में पैदा होती हैं, जिस तरह की अभी कंडीशंस पैदा हुई हैं। ये कंडीशंस कोविड के दौरान ही लोगों में आई हैं। स्टेरॉइड लेना या फिर उनमें नमी रहना या ऐसी दवाइयाँ लेना जिससे उनका शुगर लेवल बहुत तेज़ी से बढ़ा, फ्लैक्चुएट हुआ, तब ये रोग आपको देखने मिला। वैसे है बहुत सालों से ये रोग हवाओं में हमेशा फैलता रहता है, लेकिन ये हवाओं से नहीं फैलता है, मतलब है तो बहुत दिनों से हमारे आसपास, और ये सभी जानते हैं इसके बारे में। ऐसा नहीं कि कोई नया बीमारी है जैसे कोविड है, इसमें सब कोई जानता है। और ये इन्फेक्शन होने के बाद केवल आपके साथ जान बचाने की फैटेलिटी बहुत, जान बचाने के बहुत कम चांसेस होते हैं। 50 से 60% लोगों की मौत हो ही जाती है, क्योंकि बहुत समय बाद पता चल पाता है लोगों को, शुरुआत में इसको लोग जज नहीं कर पाते हैं। ठीक है, तो ये है आपका यहाँ पर आखिरी क्वेश्चन। अब बता दें आपको, अगर आपको सेशन में सब्सक्रिप्शन रेफरल कोड लेना है या आपको प्लस सब्सक्रिप्शन मेरे साथ जुड़ना है, मेरे कोर्सेज में जुड़ना है, तो आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं SANJAI10 कोड और जुड़ सकते हैं रेफरल कोड के साथ मेरे साथ। और यहाँ पर आपको मिलेगा 11,520 में 2 साल का, मेरे रेफरल कोड को यूज़ करने के 2 साल का आपको मिल जाएगा सब्सक्रिप्शन। और 12 महीने का सब्सक्रिप्शन अगर आप लेते हैं 7,920 का सब्सक्रिप्शन आप यहाँ पर ले सकते हैं। तो एक साल के लिए 8,800 का जो सब्सक्रिप्शन है SANJAI10 रेफरल कोड यूज़ करने पे वो कितने हो जाएगा, 7,920 का। और अगर अभी तक आपने सेशन को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, wifi defence को, जिससे सारे सेशंस आपको मिलते रहे। इसकी लिंक पाने के लिए आपको यहाँ पे बेल आइकॉन पे ऑल पे जाके क्या करना होगा, टिक करना होगा, और आप जाके वहाँ पर इसको ऑल टिक करके सारे नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और लिंक पाने के लिए हमारे Telegram Channel को जरूर ज्वाइन करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और शेयर जरूर करें। Thank you so much, जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं कल आज दोपहर फिर से सेशन में। Thank you.